स्टूडेंट्स, मैथ्स आप लोगों की साइंस पेडागोजी की क्लास स्टार्ट हो गई है। फटाफट से सारे बच्चे ऑनलाइन आ जाओ भाई, काफी बच्चे आ भी गए हैं। मैं एकदम ठीक हूँ, गुड इवनिंग सभी को। जल्दी से आ जाओ भाई ऑनलाइन ताकि हम अपना आज आगे बढ़ें। आज आप लोगों की लास्ट क्लास है, मैंने कल बता दिया था, बताया था ना कि कल लास्ट क्लास है, है कि नहीं? कोई डाउट है तो पूछ सकते हो, नहीं है कोई डाउट? मैं एकदम ठीक हूँ भाई। आप लोग ज्यादा से ज्यादा स्टडी करना स्टार्ट कर दो। क्वेश्चन पूछो कन्नू, आपका क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन पूछ लिया करो मैम, एक क्वेश्चन है ये मत पूछा करो, इससे टाइम वेस्ट हो जाता है। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था, आज आप लोगों की लास्ट क्लास है, इसमें हम दो तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी पढ़ेंगे। क्वेश्चंस हम बहुत सारे कर चुके हैं, हर टॉपिक के कर चुके हैं। जल्दी से पूछ लो किसी का कोई क्वेश्चन है तो, वरना फिर मैं स्टार्ट करती हूँ भाई कंसेप्ट। फिर मिलेंगे पेपर के बाद। आप पेपर क्लियर करना, अच्छे मार्क्स लाना, यहाँ पर मिलने आना, ठीक है, अच्छे नंबरों के साथ मिठाई लेके आना, बताना, कितनी खुशी होगी ना मिलके। हाँ, मैडम की वजह से पेपर क्लियर हुआ है, कितना अच्छा लगेगा ये सुन के। हाँ, ये बात एकदम सही है। देखो, डाउट इसलिए नहीं है क्योंकि रिकॉर्डेड क्लासेस हैं। प्राची बिल्कुल सही है ये बात कि सबकी पेडागोजी ऑलमोस्ट सेम है। पेडागोजी इज पेडागोजी, बस वो सब्जेक्ट से कई बार रिलेटेड कर देते हैं, ठीक है। अच्छा, कई बच्चे पूछ रहे हैं मैम आपसे कनेक्ट होने का, आप मुझे कहीं पे भी ढूंढ सकते हो, ठीक है। आप ढूंढो, मुझे पता चलेगा कितने बच्चे मुझे ढूंढना चाहते हैं, ठीक है। आप मुझे कहीं भी ढूंढ सकते हो भाई, फेसबुक पे ढूंढ सकते हो, इंस्टाग्राम पे ढूंढ सकते हो, काफी सोशल साइट्स हैं, ठीक है, तो वहां पर आप मुझे ढूंढ सकते हो।
ठीक है, देखो, कुछ सब्जेक्ट्स की पेडागोजी वो पर्टिकुलर टीचर ही कराएँगे, ठीक है? तो देखो, जितने टॉपिक्स भी मैंने ऑलमोस्ट कराए हैं, इनमें ही ऑलमोस्ट आपकी हर सब्जेक्ट की पेडागोजी कंप्लीट हो गई होगी। और ऑलमोस्ट सभी की सेम होती है, ये नहीं कह सकते ये हिंदी की है, इंग्लिश की है, मैथ्स की, क्योंकि इवेल्युएशन है। देखो, एक बात बताओ, इवेल्युएशन क्या है? मूल्यांकन। यही आता है फॉर्मेटिव, सम्मेटिव। ये चाहे हिंदी में पूछ ले, चाहे मैथ में पूछ ले, चाहे साइंस में पूछ ले, चाहे एसएसटी में पूछ ले, ठीक है। बस आपको क्या करना है, आंसर देना है। बिना नाम के ढूंढो ना, पता तो जब चलेगा कि बच्चों ने ढूंढा या नहीं ढूंढा, ठीक है। अरे बच्चे ने बहुत ढूंढा है मुझे, बिना नाम के भी ढूंढा है, तो मैं देखना चाहती हूँ कितने बच्चे ढूंढ पाते हैं ना, ठीक है। अंकुर, आपका क्वेश्चन क्या है? ये हम कर चुके हैं assessment O four as learning, ये सब हम कर चुके हैं। तो जिसने नहीं देखे तो आप प्रीवियस क्लासेस में जाके इवेल्युएशन चैप्टर में आप देख सकते हो, रिकॉर्डेड क्लास है। ओके, हाँ चलो मैं देखना चाहती हूँ भाई कितने बच्चे एक तो अच्छे नंबर लाते हैं, कितनी बातें मानते हैं, कितना अच्छे से पढ़ के वो ज्यादा अच्छे नंबर लाते हैं। देखो मैं चाहती हूँ बहुत सारे बच्चों के 130 अबव आ जाते हैं आराम से, पर उनको थोड़ा सा ज्यादा टाइम देना पड़ता है अपनी स्टडी में। तो आप लोग भी ऐसी तैयारी करो, कोई सोच के चलो 130 तो लाना ही है, ठीक है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं किसका, एक बच्चे ने हिंट दिया है, मैम पूरा नाम बता दीजिए, प्रीति कुमारी, प्रीति शर्मा, ढूंढ लो भाई। प्रेशर नहीं होता, प्रेशर लेके अभिषेक आप कभी नहीं पढ़ सकते, ठीक है। प्रेशर लेकर आप कभी भी नहीं पढ़ सकते। देखो रिकॉर्डेड क्लास है, एक क्लास देख के दूसरी बाद में देख लेना, इसमें क्या दिक्कत है, क्लास तो आपके उसमें रहेगी ना। चलो अब हम स्टार्ट कर लेते हैं बिना टाइम को वेस्ट करे।
ठीक है? चलो, आज एक हम टॉपिक करने वाले हैं। सबसे पहले हम एक छोटा सा टॉपिक उठाते हैं, करिकुलम। करिकुलम एक टॉपिक हम करने वाले हैं, ठीक है? देखो, पहली बात, करिकुलम बनाता कौन है? करिकुलम, पाठ्यक्रम। पाठ्यक्रम एक चैप्टर हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है? हमारे देश का करिकुलम बनाता कौन है? हमारी एनसीईआरटी। एनसीईआरटी हमारे देश का करिकुलम बनाती है और अभी तक चार बार बनाया है, 1975, 1988, 2000, 2005, ठीक है? तीन बार करिकुलम हमारा बन चुका है। जो ये तीन करिकुलम है, इनकी अप्रोच थी बिहेवियरिस्टिक, यानी कि व्यवहारवादी अप्रोच थी, व्यवहारवादी उपागम। जो 2005 का था उसकी थी संरचनावादी, संरचनावादी उपागम, कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच, कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच, यानी कि बच्चों को ऐसी अपॉर्चुनिटीज दी जानी चाहिए जिसमें बच्चे को स्वयं कुछ कार्य करके ज्ञान लेने का मौका मिले, और ज्ञान इस तरीके से दिया जाना चाहिए कि ज्ञान बच्चों को बोझ ना लगे, बिना बोझ के शिक्षा, ठीक है। अब हम देखते हैं जो करिकुलम शब्द है, कौन सी भाषा का शब्द है? लैटिन। कहां से लिया गया है? क्यूरेर, ठीक है, जिसका अर्थ है रेस कोर्स, यानी कि दौड़ का मैदान, दौड़ का मैदान। जैसे कि एक ये रेस कोर्स घोड़ा दौड़ के कंप्लीट करता है, अपने लक्ष्य तक पहुंचता है, ऐसे ही करिकुलम में बहुत सारी एक्टिविटीज होती है जो एक साल के दौरान कराई जाती है। ये करिकुलम हमें पढ़ना है। बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स होते हैं हमारे पढ़ने के, ठीक है, ओके। क्या क्वेश्चन है आपका अंकुर? क्वेश्चन पूछो मुझे बार बार, ये है मैम क्वेश्चन बता दीजिए, आंसर बता दीजिए, क्वेश्चन पूछो ना, क्वेश्चन।
प्रियंका, मुझे दिख रहा है, आप ढूंढ सकते हो, इन साइट से मैं कनेक्टेड हूँ, अच्छे से कनेक्ट हूँ। क्वेश्चन क्या है अंकुर आपका? मुझे कोई क्वेश्चन नजर नहीं आ रहा है, अब मैं आगे चल रही हूँ, ठीक है, क्योंकि काफी कमेंट्स आ जाते हैं, जो इम्पोर्टेंट कमेंट्स होते हैं, बच्चों के डाउट्स होते हैं, वो कई बार नहीं इस वजह से लिए जाते हैं। तो भाई बहुत लोग क्या है अंकुर, समझ नहीं आ रहा है मुझे, क्या पूछ रहे हो, मुझे कुछ क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा है आपका। मैम प्लीज पूरा आप क्लास देख लेना मैम एक बार। कौन सी क्लास देख लूं भाई मैं, क्लासेस तो देखनी पड़ती है, सारी देखनी पड़ती है। प्रीवियस ईयर हम कर चुके हैं ऑलमोस्ट सारे, सारे प्रीवियस ईयर मैंने कराए हैं हर टॉपिक से रिलेटेड, ठीक है। चलो ऐसे ही जो हमारा करिकुलम होता है उसमें दोनों चीजें इंक्लूड होती हैं, शैक्षिक एवं सहशैक्षिक। स्कूल में पढ़ाई के साथ जो जो क्रियाएं कराई जाती हैं वो सब सहशैक्षिक में आता है, तो करिकुलम का दोनों ही इंक्लूड होता है, ठीक है। अच्छा कोई नहीं, कई बार अंकुर हो जाता है ऐसा, नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता है। कौन से क्वेश्चन में ऐसा? चलो अब पढ़ लेते हैं थोड़ा। कौन से क्वेश्चन की आप बात कर रहे हो, वो क्वेश्चन आप लिख दीजिए थोड़ा थोड़ा सा, और ला, इतने लिख दो, मैं थोड़ा हम पढ़ लेते हैं इतने, ठीक है। तो अब हम देखते हैं आगे, देखो क्या है, देश का करिकुलम कौन बनाता है? एनसीईआरटी। अब तक चार बार करिकुलम बनाया गया है, ठीक है। पाठ्यक्रम का शाब्दिक अर्थ है, पाठ्यक्रम शब्द अंग्रेजी भाषा के करिकुलम शब्द का रूपांतरण है। करिकुलम शब्द, ठीक है, करिकुलम शब्द लैटिन भाषा से अंग्रेजी में लिया गया है, अर्थात करिकुलम लैटिन शब्द है, क्यूरेर से लिया गया है।
क्यूरे से बना है, जिसका अर्थ है दौड़ का मैदान, अर्थात पाठ्यचर्या। वह भाग जिस पर चलते हुए बालक शिक्षा के लक्ष्य को प्राप्त करता है। ये इसका लिटरल मीनिंग था। नैरो मीनिंग में क्या होता है पाठ्यक्रम? नैरो मीनिंग में सिर्फ़ पहले क्या था कि हमें सिर्फ़ शिक्षा नॉलेज देनी है। कंटेंट नॉलेज देनी है सिर्फ़। देखो क्या था, संकुचित तथा परंपरागत अर्थ के अनुसार पाठ्यक्रम अध्ययन का कोर्स कोर्स ऑफ़ स्टडी या सिलेबस को पूरा कराना ही हमारा शिक्षा का उद्देश्य था कि हमें सिर्फ़ इतना पढ़ाना है बच्चों को, और एक्टिविटी स्कूल में पहले नहीं कराई जाती थी, पर अब इसका मीनिंग बदल गया है। क्या है वो मीनिंग? ठीक है, देखो भाई, वाइड पाठ्यक्रम का व्यापक अर्थ होता है, व्यापक अर्थ में बच्चे को पढ़ाई के साथ साथ वो सारे अधिगम भी बिना, क्या होता है कई बारी हमारे करिकुलम में अब क्या होता है, पढ़ाई के साथ साथ बहुत सारी क्या था हमारे करिकुलम में जो है अब पाठ्य सहगामी क्रियाएँ भी कराई जाती हैं। क्यों कराई जाती हैं? ताकि बच्चे का होलिस्टिक डेवलपमेंट किया जा सके। क्या? होलिस्टिक डेवलपमेंट। होलिस्टिक डेवलपमेंट होता है all round development of a child. बच्चे के सर्वांगीण विकास पर बल दिया जाता है। बच्चे को हर पक्ष का एक्सपीरियंस देना ताकि बच्चा जिस क्षेत्र में अच्छा है वो उस क्षेत्र में आगे बढ़िया कर सके। ठीक है, नेक्स्ट देखो, गोल एक वर्ड होता है गोल्स और एम, और एक वर्ड होता है ऑब्जेक्टिव। इन दोनों में क्या डिफरेंस है? लक्ष्य बड़े होते हैं, लक्ष्य को बहुत बड़े होते हैं। जब बहुत सारे हम छोटे छोटे ऑब्जेक्टिव्स हम प्राप्त कर लेते हैं उसके बाद हम एक बड़ा ऑब्जेक्ट गोल अचीव करते हैं। ठीक है, संकुचित ये ऑब्जेक्टिव हमारे छोटे होते हैं, हम इनको प्राप्त कर सकते हैं जल्दी। जैसे आज हमने ये टॉपिक पढ़ेंगे करिकुलम, इसको पढ़ाने का क्या उद्देश्य है? ये टॉपिक आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए, इससे संबंधित कोई प्रश्न आए तो बच्चे उसको कर पाए। तो ये टॉपिक पढ़ने के बाद हमारा ये ऑब्जेक्टिव अचीव हो जाएगा। ये प्राप्य अप्राप्य होते हैं, इनको प्राप्त करना थोड़ा मुश्किल होता है और ये अचीवेबल होते हैं, हम इनको जल्दी अचीव कर सकते हैं। ये दीर्घ, इनको अचीव करने में बहुत समय लगता है और ये इनको हम जल्दी अचीव कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं भाई करिकुलम। देखो करिकुलम और सिलेबस दो अलग अलग हैं। कैसे? Curriculum it focus on all round देखो ये थोड़ा सा इसमें गलत लिखा है। करिकुलम क्या होता है? करिकुलम और सिलेबस, करिकुलम और सिलेबस। करिकुलम क्या होता है? करिकुलम फोकस करता है किस पर? All round development, all round development. Syllabus किस पर फोकस करता है? सिलेबस फोकस करता है सिर्फ कंटेंट नॉलेज पर, बच्चे को ज्ञान देना है और चीजों से इसे लेना देना नहीं है, ठीक है। तो syllabus is the part of curriculum, syllabus is the part of curriculum, curriculum का पार्ट हो जाता है सिलेबस, ठीक है। नेक्स्ट, बेसिस ऑफ करिकुलम, पाठ्यक्रम के आधार क्या-क्या होते हैं? पाठ्यक्रम के आधार होते हैं, देखो, मनोवैज्ञानिक आधार, साइकोलॉजिकल बेस, यानी कि बच्चों के अनुसार हमें ज्ञान दिया जाना चाहिए। हिस्टोरिकल बेस, बच्चों को ऐतिहासिक ज्ञान भी देना, हिस्ट्री की नॉलेज भी देनी अपनी। नेक्स्ट, सामाजिक शास्त्रीय आधार, सोशियोलॉजिकल बेस, यानी कि बच्चों को सोसाइटी का भी ज्ञान देना है, सोशल डेवलपमेंट भी करना है बच्चों को। वैज्ञानिक, बच्चों के अंदर साइंटिफिक एटीट्यूड डेवलप करना है। सांस्कृतिक, बच्चों के अंदर कल्चरल वैल्यूज का भी डेवलपमेंट करना है, ठीक है, ये दोनों एक ही हैं। दार्शनिक आधार, फिलोसफिकल बेस, यानी कि बच्चे को डीप नॉलेज देना भी हमारे करिकुलम का, हमारे करिकुलम का उद्देश्य होता है, ठीक है। सिलेबस को आप बुकिश नॉलेज बोल सकते हो, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट, अब देखते हैं basic elements of curriculum. Elements चार होते हैं करिकुलम के, देखो क्या क्या होते हैं। पहला तो है शैक्षिक उद्देश्य, शैक्षिक उद्देश्य यानी कि एजुकेशनल, एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स। दूसरा है सब्जेक्ट मैटर, सब्जेक्ट मैटर विषय वस्तु। फिर है टीचिंग लर्निंग एक्टिविटी, यानी शैक्षिक अधिगम क्रियाएँ।
ठीक है, लास्ट है भाई इवेल्युएटिव सिस्टम, इवेल्युएशन सिस्टम, मूल्यांकन पद्धति। ठीक है, क्या होता है इसमें? अंकुर इस क्वेश्चन को एक बार मैं देख लेती हूँ क्या है, बाद में देखूँगी। ठीक है, मुझे ना तो क्वेश्चन आपका अच्छे से समझ में आ रहा है कि एक्चुअली आप क्या कहना चाह रहे हो। अब देखते हैं भाई क्या होता है। देखो सबसे पहले हमारा एक उद्देश्य होता है करिकुलम का कि इस, इन सारी एक्टिविटीज से हमें ये ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करना है, और सब्जेक्ट मैटर ये ये चीजें हमें बच्चों को पढ़ानी है, कंटेंट नॉलेज देनी है, और इस कंटेंट नॉलेज को देने के लिए क्या-क्या लर्निंग एक्टिविटीज हमें करवानी है बच्चे को, इसके द्वारा हम अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करेंगे। कौन-कौन से एक्सपीरियंस हमें बच्चे को देने हैं। लास्ट में है इवैल्यूएशन सिस्टम। फिर लास्ट में ये भी एनालाइज किया जाता है कि जो हमने डिसाइड किया था कि इसको पढ़ाने से हमें इस उद्देश्य को अचीव करना है, क्या हम उसको अचीव कर पाए या नहीं। ठीक है, तो इन चार बातों का करिकुलम में ध्यान रखा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं करिकुलम बनाने के स्टेप। सबसे पहले तो दे-, देखते हैं नीड, कि नीड क्या है। सबसे पहले नीड देखते हैं बच्चों की, स्कूल की, सोसाइटी की नीड क्या है। नीड के आधार पर ऑब्जेक्टिव्स बनते हैं, फिर बनाए जाते हैं ऑब्जेक्टिव्स, एम्स या ऑब्जेक्टिव। एम्स बनाने के बाद कौन-कौन से लर्निंग एक्सपीरियंस हमें बच्चों को देने हैं, ठीक है, कौन से कौन से अधिगम हमें बच्चों को देने हैं। फिर सेलेक्ट, कंटेंट सेलेक्ट करने हैं कि किस कंटेंट से हम कौन-कौन सा लर्निंग एक्सपीरियंस हम देंगे और क्या-क्या हम बच्चों को पढ़ाएँगे। ठीक है, नेक्स्ट तीसरा है भाई organisation and integration of learning experience. जो हमने कंटेंट सोचा था और लर्निंग एक्सपीरियंस सोचा था, अब उन दोनों को एक साथ हम ऑर्गेनाइज करेंगे। लास्ट में इवैल्यूएशन करेंगे कि जो हमने सोचा था क्या वो हमने अचीव किया या नहीं। ठीक है, नेक्स्ट नीड ऑफ करिकुलम। हमें करिकुलम की आवश्यकता क्यों होती है, हमें अपने पाठ्यक्रम की जरूरत क्यों होती है बताओ। पहली achievement of aims and objectives, हमें अपने एम्स को अचीव करने के लिए जरूरत पड़ती है। ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन एजुकेशन जो प्रोसेस हमने डिसाइड किया है उसको हम करिकुलम के थ्रू ही उसको ऑर्गेनाइज कर सकते हैं।
ठीक है? फिर है what and how much knowledge what and how much knowledge कब, कितनी और क्या नॉलेज हमें देनी है, ये भी हम करिकुलम में ही डिसाइड करते हैं, ठीक है? Next proper use of time and energy इससे क्या होता है, हम बच्चे का और स्कूल का टाइम अच्छे से मैनेज कर पाते हैं और बच्चे की जो एनर्जी है उसको सही जगह यूज़ कर पाते हैं। वेस्टेज होने से बच जाता है। फिर फॉर्मेशन ऑफ़ बुक बुक है ये, ठीक है? क्या है? पाठ्य पुस्तक करिकुलम के आधार पर बुक्स भी बनती हैं, ठीक है? इसके आधार पर बुकों का भी निर्माण होता है स्कूल की। फिर आता है डेवलपमेंट ऑफ़ करेक्टर करिकुलम से हम बच्चे में करेक्टर डेवलपमेंट करते हैं अच्छे अच्छे मूल्यों का विकास करते हैं, ठीक है? जिससे बच्चों के अंदर अच्छे गुण आते हैं, उसके अंदर अच्छा करेक्टर डेवलपमेंट होता है, बच्चा वैल्यू सीखता है। लास्ट है डेवलपमेंट ऑफ़ पर्सनैलिटी बच्चे की पर्सनैलिटी का भी विकास होता है करिकुलम से। नेक्स्ट देखते हैं। प्रिंसिपल्स ऑफ़ करिकुलम करिकुलम के प्रिंसिपल्स क्या क्या हैं? अब हम ये पढ़ते हैं। हमारे करिकुलम के क्या क्या प्रिंसिपल हैं। पहला देखते हैं। प्रिंसिपल ऑफ़ चाइल्ड सेंटर्डनेस बाल केंद्रित सिद्धांत, यानी कि बच्चों को शिक्षा, बच्चों के अनुसार, बच्चों की रुचियों के अनुसार, आवश्यकता के अनुसार, क्षमता के अनुसार दी जानी चाहिए। सब कुछ बच्चों के अनुसार होना चाहिए। नेक्स्ट प्रिंसिपल ऑफ़ यूटिलिटी है। यूटिलिटी यूटिलिटी यानी कि उपयोगिता का सिद्धांत। सभी विषय, अधिगम, अनुभव बालक के लिए उपयोगी होने चाहिए। यानी कि जो हम एक्सपीरियंस करवा रहे हैं ना स्कूल में, वो बच्चों के लिए उपयोगी हो यूजफुल हो आगे जाकर। ठीक है? ये मैं लास्ट में बताती हूँ कि कैसे क्वेश्चन बनेंगे इस टॉपिक से। प्रिंसिपल ऑफ़ क्रिएटिविटी बच्चों में रच, बच्चों से बहुत सारे रचनात्मक कार्य कराए जाते हैं, बहुत सारी एक्टिविटीज़ कराई जाती है ताकि बच्चों के अंदर क्रिएटिविटी डेवलप हो। ना नेक्स्ट है प्रिंसिपल ऑफ़ वेराइटी विभिन्नता का सिद्धांत। हमें करिकुलम में बहुत सारी विभिन्नताएँ रखनी है चेंजेस रखने हैं। जैसे कि कोई, बहुत सारी एक्टिविटीज़ रखनी है, हर पीरियड को रखना है, कभी स्पोर्ट्स का भी रखना है, कभी सिंगिंग का डांसिंग का। इससे क्या होता है, बच्चे बोर नहीं होते हैं, ठीक है? लास्ट है प्रिंसिपल ऑफ़ कोऑर्डिनेशन हर सब्जेक्ट को दूसरे सब्जेक्ट से कोऑर्डिनेट करके पढ़ाया जाता है। यानी कि एक सब्जेक्ट को हम अलग से नहीं पढ़ा सकते। हर सब्जेक्ट दूसरे सब्जेक्ट से रिलेट करता है तो हर, हमें हर सब्जेक्ट को दूसरे सब्जेक्ट से कोऑर्डिनेट करके पढ़ाना चाहिए। ठीक है? नेक्स्ट है प्रिंसिपल ऑफ़ फ्लेक्सिबिलिटी ठीक है? प्रिंसिपल ऑफ़ फ्लेक्सिबिलिटी यानी कि करिकुलम चेंज भी हो सक, होना चाहिए, ऐसा नहीं बिल्कुल फिक्स है। अब हम इसको नहीं बदल सकते। आज की जो आवश्यकता है, आज की जो ज़रूरत है, उसके अनुसार हमें अपने करिकुलम में चेंजेस हमें करने चाहिए। ठीक है? अब आते हैं next types of curriculum subject centred curriculum विषय केंद्रित पाठ्यक्रम। विषय केंद्रित पाठ्यक्रम ऐसे पाठ्यक्रम को कहा जाता है जिसमें क्या होता है भाई? सेंटर सब्जेक्ट की नॉलेज देना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बस टीचर क्या करता है, अपने अकॉर्डिंग सब्जेक्ट डिसाइड करता है, उसे सब्जेक्ट का सिलेबस पूरा कराना है। बच्चों को समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, बच्चे बच्चे के अकॉर्डिंग नहीं चलता है टीचर, वो अपनी गति से चलता है सब कुछ सब कुछ अपने अकॉर्डिंग करता है। क्यों? क्योंकि उसे सिलेबस कंप्लीट कराना है, सिर्फ़ जो किताबी ज्ञान है बच्चों को देना है, बस। नेक्स्ट, कोई विषय छोड़ना नहीं है, हर विषय पूरा कराना है। टीचर सेंटर्ड करिकुलम, शिक्षक केंद्रित, यानी सेंटर में कौन है? शिक्षक। शिक्षक जो भी डिसाइड करेगा अपने अकॉर्डिंग डिसाइड करेगा, बच्चों के अकॉर्डिंग नहीं। पढ़ाएगा अपने अकॉर्डिंग, टीचिंग मेथड डिसाइड करेगा अपने अकॉर्डिंग, जो आ, किस गति से पढ़ाएगा अपने अकॉर्डिंग, क्या पढ़ाएगा अपने अकॉर्डिंग। बच्चों से, से बच्चों से कोई मतलब नहीं है, समझ में आए या ना आए। ठीक है, कई चीजें नाम से ही क्लियर हो जाती हैं, इसलिए ज्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं पड़ती। लर्नर सेंटर्ड, लर्नर या चाइल्ड सेंटर्ड करिकुलम, यानी कि ये आज का करिकुलम ये है चाइल्ड सेंटर्ड, यानी कि बीच में कौन है? चाइल्ड। सब कुछ किसके अकॉर्डिंग डिसाइड होगा? बच्चे के, चाहे वो टॉपिक हो, चाहे कंटेंट हो, चाहे टीचिंग एड्स हो, टीचिंग मेथड हो, टॉपिक हो, कुछ भी जो हम डिसाइड करते हैं चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन में, सब कुछ बच्चे की आवश्यकता के अनुसार, रुचि के अनुसार, उसकी क्षमता के अनुसार, उसकी आयु के अनुसार डिसाइड किया जाता है। नेक्स्ट, एक्टिविटी बेस्ड करिकुलम। देखो ये करिकुलम किसने दिया था भाई? जॉन ड्यूवी ने। 1900, इसका प्रयोग 1920 से शुरू हुआ। जॉन ड्यूवी ने एक्टिविटी प्रोग्राम, देखो एक्सपीरियंस सेंटर्ड या एक्टिविटी सेंटर्ड करिकुलम हम इसको बोलते हैं। एक्टिविटी सेंटर फोकस करता है बच्चों से learning by doing, learning by doing, बच्चों से कार्य करने का, बच्चों से कार्य करने का अवसर दो, हैंड एक्सपीरियंस दो। कैसा एक्सपीरियंस?
Hand experience, hand experience बच्चों को दो, ताकि बच्चे करेंगे तो बच्चे ज्यादा अच्छे से समझेंगे और जो वो समझेंगे वो जल्दी से भूलेंगे नहीं और ज्ञान उनका स्थायी हो जाएगा। देखो जब भी हम किसी चीज को करके सीखते हैं ना तो बहुत अच्छा सीखते हैं, ठीक है। हाँ, जॉन ड्यूवी, इसमें बोला जाता है बच्चों को प्रोजेक्ट वर्क दिया जाना चाहिए। प्रोजेक्ट वर्क, बच्चा प्रोजेक्ट करेगा तो उसे हैंड एक्सपीरियंस मिलेगा, करके बच्चा सीखेगा तो नॉलेज बच्चे की परमानेंट हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट, इसमें बोला गया लेबोरेटरी स्कूलिंग, इन्होंने लेबोरेटरी स्कूल इन शिकागो में इस, अ, करिकुलम के बारे में बनाया था। इसमें बोला था, इसमें कुछ इंटरेस्टिंग नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं इंटीग्रेटेड करिकुलम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट। हमारा एनसीएफ 2005 जो है, नेक्स्ट क्लास जो होगी उसमें हम क्या करेंगे, क्वेश्चंस। नेक्स्ट क्लास में हम क्वेश्चंस करेंगे, तो आप लोग इस वाली क्लास में थोड़ा अच्छे से पढ़ लो ताकि हम नेक्स्ट क्लास में क्वेश्चन कर पाए। अब होता क्या है, हमारा एनसीएफ जो 2005 है वो कौन से करिकुलम की बात करता है, इंटीग्रेटेड करिकुलम। इसके बहुत सारे नाम है, पहले नाम देख लो। इसको बोला जाता है breaking barrier of all, breaking barrier of all subjects, ठीक है। Curriculum across the subject, correlated curriculum, it provide connection among various curriculum discipline, broad field curriculum, यानी कि एक विषय को सिर्फ एक विषय तक सीमित मत रखो, उस विषय की दीवारों को तोड़कर उसे हर विषय से जोड़कर पढ़ाओ, ठीक है। हर विषय को आपस में एक जो दूसरे से जोड़कर पढ़ाना चाहिए, ठीक है, क्योंकि हर विषय एक दूसरे विष-, दूसरे विषय से संबंधित होता है। Next, it provide learner opportunity to apply skill they have learn. इससे क्या होता है, देखो जैसे कि इंटीग्रेटेड करिकुलम का एक एग्जांपल ले लो। जैसे अभी इंडिपेंडेंस डे आता, आया था, क्या हुआ था, इंडिपेंडेंस डे की नॉलेज बच्चों को देनी है, ड्राइंग वाले टीचर ने कुछ बनवा दिया, झंडा बनवा दिया, डांस वाले टीचर ने कुछ डांस करा दिया, सॉन्ग वाले टीचर ने कुछ उसका सॉन्ग करा दिया, हिस्ट्री वाले टीचर ने थोड़ा सा स्वतंत्रता संग्राम के बारे में बता दिया, हिंदी वाले टीचर ने कोई पोयम करवा दी, ठीक है, इंग्लिश वाले टीचर ने कोई, अ, टॉपिक ऐसा करा दिया, ठीक है। तो हर टो-, एक टॉपिक को हर सब्जेक्ट से रिलेट कर करके पढ़ाना, ओके। नेक्स्ट, ज्योग्राफी में मैप में भरवा दी कौन कौन सी मूवमेंट्स हुई थी। कोर करिकुलम, नेक्स्ट क्या है? कोर करिकुलम, कोर करिकुलम आधारभूत करिकुलम। ये होता क्या है? देखो हमारे देश में पहले कोर करिकुलम है, कोर करिकुलम का कंसेप्ट आया था अमेरिका से। ये वो करिकुलम है आधारभूत, जो विषय सबको पढ़ने हैं, जैसे दसवीं तक सबको सारे विषय पढ़ने हैं, उसमें चॉइस नहीं है, तो उस करिकुलम को बोला जाता है आधारभूत करिकुलम। यानी कि कुछ सब्जेक्ट तो सभी को पढ़ने हैं, ठीक है। हाँ जी, जो सब्जेक्ट सभी पढ़ते हैं, सभी के लिए अनिवार्य होते हैं, उसको बोला जाता है कोर करिकुलम। यानी कि दसवीं तक का जो हमारा करिकुलम है वो कोर करिकुलम है। ओके, चलो नेक्स्ट देखते हैं। हिडन करिकुलम, यहाँ से कई बारी क्वेश्चन आता है। जैसे लिख दिया, एक बच्चे ने स्कूल के वातावरण से बहुत सारी वैल्यूज सीखी, आदतें सीखी, ठीक है, पर वो लिखा हुआ नहीं था कि हमने डिसाइड नहीं किया था ये चीजें हमें बच्चे को सिखानी है। बच्चे ने स्कूल के वातावरण से बहुत कुछ सीखा, तो वो कौन सा करिकुलम है? तो वो है भाई हिडन करिकुलम। उस करिकुलम को क्या बोला जाता है? हिडन करिकुलम। जैसे एक बार देख लो, हिडन करिकुलम को बोला जाता है implicit curriculum, unspoken, unwritten, unofficial curriculum. यानी कि इस, ये कहीं रिटर्न नहीं होता है कि हम ये ये पढ़ाएँगे, पर बच्चा नेचुरली स्कूल के एनवायरनमेंट से बहुत सारी चीजें सीखता है, ठीक है। जो बच्चे ने स्कूल के एनवायरनमेंट से, टीचर के व्यवहार से, अपने सहपाठियों के व्यवहार से चीजें सीखी है, वो हो गई उसका हिडन करिकुलम। इसमें किसी को डाउट है तो पूछ लो भाई, इस करिकुलम में किसी को डाउट है तो पूछ लो।
हिडन करिकुलम किसी ने दिया नहीं है भाई। नेक्स्ट चलें फिर। वर्टिकल करिकुलम, ये कई बार आता है, देखो वर्टिकल होता है ऐसे, ठीक है, जिसमें देखो क्या करते हैं, एक टॉपिक फ़र्स्ट क्लास में पढ़ा दिया, जैसे फ़ूड का कंसेप्ट फ़र्स्ट में डाल दिया, थर्ड में डाल दिया, फोर्थ में डाल दिया, फिफ्थ में डाल दिया, ठीक है, थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल हर क्लास में बढ़ी और डिफिकल्टी लेवल बढ़ा और हर क्लास में थोड़ा थोड़ा डिफिकल्टी लेवल के अकॉर्डिंग इस टॉपिक को डाल दिया। इससे क्या होता है, देखो, इस पाठ्यचर्या में विषय विषय को सरल से कठिन क्रम में लेसन वाइज या क्लास वाइज प्रस्तुत किया जाता है, ठीक है। In this curriculum subject is taught in easy to hard sequence. पहले इजी चीजें फिर हार्ड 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 होती जाती हैं, यानी कि पहला पार्ट दूसरे पार्ट से रिलेट हो, दूसरा पार्ट पहले पार्ट से रिलेट होता है, तीसरा दूसरे से, चौथा तीसरे से, ठीक है। और क्लास में भी ऐसे ही होता है, पहली क्लास में थोड़ा सा ज्ञान दे दिया तो अगली क्लास में थोड़ा सा ज्यादा डिफिकल्ट दे दिया, फिर उससे अगली क्लास में थोड़ा ज्यादा डिफिकल्ट। इससे बच्चे में हर क्लास में थोड़ा थोड़ा पढ़ेगा तो बच्चे के अंदर क्या होता है, प्रीवियस नॉलेज होती है, बच्चे को प्रीवियस नॉलेज मिली होती है, ठीक है, और बच्चे को रिवीजन का मौका भी मिल जाता है इस करिकुलम से, और बच्चे के ऊपर ज्ञान का बोझ नहीं बढ़ता, एक साथ सारा टॉपिक पढ़ना है, ठीक है। नेक्स्ट, हॉरिजॉन्टल करिकुलम। देखो हॉरिजॉन्टल होता है ऐसे, पैरेलल स्कोप इंटीग्रेशन। देखो पैरेलल होता है, इस पाठ्यचर्या में एक ही कक्षा की विभिन्न पुस्तकों से एक समान विषय वस्तु पढ़ाई जाती है। देखो क्या होता है, जैसे एक टॉपिक पढ़ाता है, इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास में ये करिकुलम ज्यादा यूज होता है। जैसे एक टॉपिक पढ़ाना था स्टैटिस्टिक, साइंस वाले बच्चे को मैथ से पढ़ा दिया, आर्ट वाले बच्चे को इको से पढ़ा दिया, ठीक है, कॉमर्स वाले बच्चे को भी क्या पढ़ा दिया, मैथ से, ठीक है। तो टॉपिक्स तो सेम था, अलग अलग सब्जेक्ट से डिफिकल्टी लेवल सेम थी और अलग अलग विषय से उस चीज का ज्ञान दिया गया। तो इस करिकुलम को क्या बोला जाता है, हिडन करिकुलम, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ करिकुलम, पाठ्यक्रम का संगठन। इस पाठ्यक्रम के संगठन में हम ये डिसाइड करते हैं कि यह निर्णय लेना कि किस कक्षा में, किस पाठ्य पुस्तक में कौन सी विषय वस्तु कितनी मात्रा में, कितनी कठिनाई स्तर के साथ डाली जाए, कि किस, कितना कंटेंट, कितना डिफिकल्टी लेवल के अकॉर्डिंग, किस क्लास में पढ़ाना, ये सबको डिसाइड किया जाता है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ करिकुलम में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं भाई, एक हमने पढ़ा था मॉरिसन अप्रोच, यूनिटरी अप्रोच। एक ये अप्रोच भी कई बार पूछ ली जाती है। यूनिटरी अप्रोच दिया था मॉरिसन ने। मॉरिसन ने अंडरस्टैंडिंग लेवल ऑफ टीचिंग भी दिया था। हमने लेवल्स ऑफ टीचिंग पढ़े थे ना, जिसमें थ्री लेवल्स से, पहला था मेमोरी लेवल, हर्बर्ट ने दिया था। दूसरा था अंडरस्टैंडिंग लेवल, किसने दिया था भाई? मॉरिसन ने। तीसरा था रिफ्लेक्टिव लेवल, हंट ने दिया था, ठीक है। तो वही, ये वही मॉरिस, मॉरिसन है जिन्होंने यूनिटरी अप्रोच दिया था। इन्होंने बोला एक, एक जैसे एक ज्ञान है, एक टॉपिक से रिलेटेड सारा ज्ञान एक ही बार दे दो, एक ही यूनिट में दे दो, किस्तों में बच्चों को ज्ञान मत दो। अगर आप किस्तों में दोगे तो बच्चे कंफ्यूज हो जाएँगे, तो सारा ज्ञान एक साथ दे दो, ठीक है। जैसे कि in this method the correlated knowledge is present in a unit, एक यूनिट में डाल दिया। जैसे एरिया हमें पढ़ाना था, area of square, area of rectangle, area of triangle, इनको एक यूनिट में डाल दिया, यूनिट वन, ठीक है। एक यूनिट में एक विषय वस्तु का ज्ञान एक साथ दे दो, किस्तों में नहीं, ठीक है। अब आ जाओ नेक्स्ट, नेक्स्ट करते हैं एग्जाम्पल से यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। देखो करिकुलम टॉपिक हुआ कंप्लीट। कई बार आता है करिकुलम में कौन कौन सी क्रियाएँ सम्मिलित हैं, एग्जाम्पल दे देगा शैक्षिक, शैक्षिक या सहशैक्षिक, शैक्षिक और सहशैक्षिक दोनों, तो आंसर आएगा शैक्षिक और सहशैक्षिक दोनों, ठीक है। फिर आ जाता है कई बारी कि करिकुलम में सबसे पहला, करिकुलम में जो ऑब्जेक्टिव्स बनाते हो किस आधार पर बनाते हैं, नीड डिटर्मिनेशन के आधार पर, ठीक है। ज्यादातर एग्जाम्पल आता है टाइप्स ऑफ करिकुलम से। कई बार क्वेश्चन आता है कि एनसीएफ 2005 किस करिकुलम की सिफारिश करता है, इंटीग्रेटेड करिकुलम की। एक्टिविटी बेस्ड करिकुलम किसने दिया था, जॉन ड्यूवी ने। जॉन ड्यूवी कहते हैं बच्चों को एक्सपीरियंस देकर ज्ञान देना चाहिए, ठीक है।
अब देखते हैं लास्ट, इसमें सिर्फ इतना ही आता है, यूनिटरी अप्रोच किसने दी थी, ये बहुत बार आता है भाई, किसने दी थी यूनिटरी अप्रोच? मॉरिसन ने। अब हम नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो भी, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, चलो अब नेक्स्ट टॉपिक हम, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो अब हम स्टार्ट करने वाले हैं, RTE act 2009। Right to education act 2009, शिक्षा का अधिकार अधिनियम, शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब आया था? 2009 में। ठीक है, इसका नाम क्या है, नेम क्या है इसका? इसका नेम है भाई free and compulsory education, free and compulsory education till 6 to 14 years, till 6 to 14 years of children in neighborhood school, neighborhood school. ठीक है, हम्म, इसका नाम क्या है? निशुल्क एवं, निशुल्क एवं, एवं अनिवार्य, निशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान, निशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान 6 से 14 वर्ष के, 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए, छह से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए पड़ोसी विद्यालय में, पड़ोसी विद्यालय में, यानी कि विद्यालय जो है वो पड़ोसी होना चाहिए, पास में होना चाहिए, ठीक है। बताओ भाई, पहले वाले एमसीक्यू टेस्ट कैसे दे, भाई एमसीक्यू जो टेस्ट हुए हैं वो प्रीवियस क्लासेस में है, आप उसमें देख सकते हो मंजू, सारे क्वेश्चन टेस्ट क्लासेस में हमने करे, आप उसमें कर सकते हो, ठीक है। देखो यहाँ पे पड़ोसी विद्यालय का मतलब क्या है, यानी कि जो बच्चा पहली से पांचवी का है उसको, जो बच्चा पहली से पांचवी कक्षा में पढ़ता है एक किलोमीटर स्कूल मिलना चाहिए, और जो छठी से आठवीं कक्षा का बच्चा है उसको तीन किलोमीटर के अंडर में स्कूल मिलना चाहिए। पड़ोसी का मतलब ये है, ठीक है। देखो भाई मंजू, आप कह रहे हो मैम आप मुझे बेबी हुआ है तो आप क्लासेस बाद में देख लेना। आप ये बातें भाई यहाँ पे डायरेक्ट कांटेक्ट करके पूछ सकते हो, कैसे आप ये चीजें क्वेश्चंस वगैरह प्राप्त कर सकते हो, ठीक है। चलो अब देखते हैं आगे। अब देखो जो हमारा आरटीई एक्ट 2009 था, इसको संसद ने कब पास किया था? कई बार क्वेश्चन दूसरा पॉइंट है, संसद ने कब पास किया? पार्लियामेंट ने, संसद ने पास किया तब 4 अगस्त 2009 और sign by president, sign by president, राष्ट्रपति ने इस पर हस्ताक्षर कब किए? बताओ राष्ट्रपति ने हस्ताक्षर कब किए? 26 अगस्त 2009 को राष्ट्रपति ने इस पर हस्ताक्षर किए। ये क्वेश्चन कई बार आता है। और इसको लागू कब किया गया, इसकी इंप्लीमेंटेशन कब हुई? इंप्लीमेंटेशन 1 अप्रैल 2010 को इसे लागू किया गया। नेक्स्ट, हेलो हेलो ठीक है? तो 1 अप्रैल 2010 को इसे लागू किया गया था। 26 अगस्त को राष्ट्रपति ने साइन किए थे। ठीक है? और क्या? अभी तक इतना ही पढ़ा है सीधी सीधी बात नहीं इसमें कुछ पूछने लायक है नहीं। और एक क्वेश्चन आता है, कौन से संविधान संशोधन द्वारा आरटीई एक्ट को जोड़ा गया? आसमा क्वेश्चन क्या इतने सारे क्वेश्चंस आते हैं, मुझे बस ये पढ़ने को मिलता है। Ma'am please reply please reply मुझे क्वेश्चन नहीं मिलता है। मैम रिप्लाई दे मैम हमारी एक बात का तो आप रिप्लाई तो क्वेश्चन कहाँ है? क्वेश्चन है ही नहीं कहीं। रिप्लाई किस चीज़ का दूँ? चलो पूछो अब क्वेश्चन। अब क्वेश्चन नहीं आएगा, मुझे पता है क्वेश्चन वो फालतू के आते हैं, गुड इवनिंग, गुड मॉर्निंग, ये सारी चीज़ें आती रहती हैं। अच्छा आशुतोष पूछ रहा है मैम फ्री है एजुकेशन, प्राइवेट स्कूल नहीं देते, इसके बारे में हम अब पढ़ेंगे इसी में, इसमें हम पढ़ने वाले हैं। मैम 2021 के पूरे क्वेश्चन सोल्व है मैम, प्रीवियस सोल्व। हाँ, जो हमने क्वेश्चन करे हैं वो सारे प्रीवियस ईयर के ही हैं, ठीक है? कौन से प्रीवियस ईयर के? तो जितने क्वेश्चन कराए हैं वो प्रीवियस और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो private school free and compulsory education देने उसका कुछ परसेंटेज है, कितने बच्चों को वो फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन देंगे, ठीक है? तो वो हम इसी में पढ़ने वाले हैं आगे थोड़ा सा। तो इसमें कोई कई बार पूछा जाता है कौन से संविधान संशोधन द्वारा, कौन से संविधान संशोधन द्वारा छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा, कौन सा संविधान संशोधन? छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा, छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा 2002 में आरटीई एक्ट 2009 को जोड़ा गया। आरटीई एक्ट 2009 को जोड़ा गया। कौन सा कॉन्स्टिट्यू इस संविधान संशोधन का मतलब है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट। कई बार क्वेश्चन आता है, कौन से संविधान संशोधन द्वारा आरटीई एक्ट 2009 को जोड़ा गया? छियासी में। कौन से सन में? सन 2002 में, ठीक है। और ये आरटीई एक्ट 2009 कौन से भाग में है? भाग तीन में है। भाग तीन में है आरटीई एक्ट 2009। संविधान के कौन से भाग में है? संविधान के भाग तीन में, संविधान के भाग तीन में आरटीई एक्ट 2009 है। Third part of Indian constitution. संविधान लिख दिया, इंग्लिश में लिख लो third part of Indian constitution, ठीक है, third part of Indian constitution. देखो हमने क्या क्या बातें पढ़ी हैं। पहली बात है आरटीई एक्ट 2009 का नाम क्या है? फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन। कितने वर्ष के बच्चों के लिए? 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए। 6 से 14 वर्ष हो गई तो क्लास होगी पहली से आठवीं, ठीक है। और पड़ोसी विद्यालय में, पड़ोसी मतलब दूर नहीं, पास के विद्यालय में प्राइमरी क्लासेस के लिए वो 1 किलोमीटर है। अपर प्राइमरी यानी कि छठी से आठवीं कक्षाओं के लिए वो दूरी 3 किलोमीटर तक हो सकती है। नेक्स्ट, संसद ने आरटीई एक्ट 2009 को पास किया था 4 अगस्त 2009 और उस पर प्रेसिडेंट ने साइन किए थे 26 अगस्त को और इसे लागू किया गया था 1 अप्रैल 2010 में। फिर क्या हुआ, संविधान, कौन से संविधान संशोधन द्वारा इसको जोड़ा गया? इसको कौन से संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया? कौन से सन में जोड़ा गया? सन 2002 में इसको 86वें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया। और ये भाग संविधान के कौन से भाग में सम्मिलित है?
संविधान के कौन से भाग में ये है भाई? ये संविधान के भाग तीन में है। कौन से भाग में है? भाग तीन में। ठीक है? अब देखते हैं नेक्स्ट। ओहो, यहाँ पे संविधान संशोधन लिखना था। ठीक है, संविधान संशोधन। सॉरी सॉरी सॉरी, फिर से गलत। संविधान संशोधन, ठीक है। नेक्स्ट सेवंथ पॉइंट, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है भाई सेवंथ। इसमें मैं तीन आर्टिकल्स पढ़ाऊँगी जो कई बार आते हैं एग्जाम्स में। एक तो है आर्टिकल 21 ए, एक पढ़ेंगे आर्टिकल 45, एक पढ़ेंगे आर्टिकल 51 ए के, आर्टिकल 51 ए के। ये तीन आर्टिकल्स के बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन जरूर, ये तीनों जो आर्टिकल हैं ये हमारे किससे संबंधित हैं? ये हमारे संबंधित है शिक्षा से, इसलिए हम इनके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। देखो ये हमारा क्या है एक, इसका पहला पॉइंट है फंडामेंटल राइट्स, यानी कि मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार है ये। मौलिक अधिकारों का वर्णन कौन से भाग में है? भाग तीन में, ठीक है। ये हमारा डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स है, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऑफ स्टेट, नीति निदेशक सिद्धांत, नीति निर्देशक सिद्धांत, यानी कि, और ये क्या है हमारा फंडामेंटल ड्यूटी, मौलिक कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य है एक ये हमारा, ठीक है। अब दूसरा, दूसरा क्या है, ये कौन से भाग में है? ये पार्ट थर्ड में है, ये फोर्थ में है, ठीक है, और नेक्स्ट फोर्थ ए में है, फोर्थ ए में है, ठीक है। अब क्या है, कौन से संविधान संशोधन द्वारा इसको जोड़ा गया? इसको छियासीवें, सीए का मतलब है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, इसको छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा 2002 में जोड़ा गया, 2002 में, ठीक है। इसको जोड़ा गया 1950 में। इसको कब जोड़ा गया? 1950 में, और इसको छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा 2002 में जोड़ा गया। इसको भी छियासी में कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट द्वारा 2002 में इसको जोड़ा गया, 2002 में इसको जोड़ा गया, ठीक है। और क्या है, इनका नाम क्या है? देखो चौथा है इसका टाइटल, टाइटल यानी कि फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए, ठीक है। ये इसका नाम भी है free and compulsory education for ECCE। ECC की फुल फॉर्म लिख लो, अर्ली चाइल्डहुड केयर एजुकेशन, ठीक है, अर्ली चाइल्डहुड केयर एजुकेशन। वो क्या है, हमारी एक पेरेंट ड्यूटी है, ये है हमारी एक पेरेंट ड्यूटी। पहले बयासीवां संविधान संशोधन हुआ था 1976 में, जब 10 थी हमारे पास पेरेंट्स ड्यूटी। अब छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा सन 2002 में एक और जुड़ गई, 10 प्लस एक, तो टोटल 11 हो गई। जो एक थी ना, इसको 51 ए बोला जाता है। स्वर्ण सिंह कमेटी द्वारा जोड़ा गया, कई बार पूछा जाए स्वर्ण सिंह कमेटी, स्वर्ण सिंह कमेटी द्वारा इस वाली ड्यूटी को जोड़ा गया। और एक ये क्या है, ये पेरेंट ड्यूटी है कि अपने बच्चों को स्कूल में प्राथमिक एलिमेंट्री एजुकेशन ग्रहण करने के लिए भेजना एक पेरेंट्स का कर्तव्य है, ठीक है। किसका कर्तव्य है? पेरेंट्स का।
ये देखो छह से चौदह वर्ष के लिए है, नॉर्मल बच्चे के लिए है ये। और स्पेशल चाइल्ड के लिए, स्पेशल चाइल्ड होते हैं उसके लिए ये एज है छह से अट्ठारह वर्ष, ठीक है। ईसीसीई का मतलब होता है ज़ीरो से छह वर्ष के बच्चों के लिए, ठीक है। ये एक पेरेंट ड्यूटी है अपने बच्चे को, पेरेंट्स को एलिमेंट्री एजुकेशन, प्रारंभिक शिक्षा ग्रहण करने के लिए स्कूल में भेजना। पहली से आठवीं कक्षा तक पेरेंट्स ड्यूटी है ये, to send their child in school. अब किसी को डाउट है तो पूछ लो भाई, किसी को कोई डाउट है तो पूछ सकता है, नहीं है डाउट? देखो होता क्या है, मैं ही बता देती हूँ। आर्टिकल जो हमारा आरटीई एक्ट 2009 है उसको आर्टिकल 21 ए बोला जाता है, ठीक है। 21 ए का टाइटल है, ये एक फंडामेंटल ड्यूटी है। फंडामेंटल ड्यूटी हमारे मौलिक अधिकार क्या क्या है जो हमारे संविधान ने हमें दिए हैं। ये भाग तीन में वर्णित है, छियासी में संविधान संशोधन द्वारा 2002 में इसे जोड़ा गया। ये फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन छह से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए, छह से अठारह वर्ष के बच्चों के लिए, in case of special child, ठीक है। ये सबको पता है, इसको ही article two thousand RT act two thousand nine बोला जाता है, आर्टिकल ट्वेंटी वन ए, ठीक है। नेक्स्ट अब पढ़ते हैं आर्टिकल 45। कई बार आता है ज़ीरो से छह वर्ष के बच्चों का प्रावधान कौन से आर्टिकल में दिया गया है? आर्टिकल 45। कौन से आर्टिकल में? यानी कि पहली क्लास से पहले वाले बच्चों के लिए जो प्रावधान किए गए हैं वो कौन से आर्टिकल में किए गए? आर्टिकल 45। ईसी ईसीसीई का मतलब होता है अर्ली चाइल्डहुड केयर एजुकेशन, जिसमें आंगनबाड़ी आती है, नर्सरी क्लासेस आती हैं, ठीक है। इनका ईसीसी, ठीक है, ज़ीरो से छह वर्ष के बच्चे इसमें आते हैं। नेक्स्ट, ये एक हमारे नीति निदेशक सिद्धांत है, डायरेक्टिव प्रिंसिपल है। जैसे ये फंडामेंटल राइट है, ये हमारा डायरेक्टिव प्रिंसिपल है। ये भाग चार में वर्णित है, 1950 में इनको जोड़ा गया था, ठीक है, कि ज़ीरो से छह वर्ष के बच्चों के लिए जो शिक्षा का प्रावधान है वो कौन से आर्टिकल में है? आर्टिकल 45।
आर्टिकल में सिक्स टू एट नहीं है, आर्टिकल में जीरो से छह वर्ष के बच्चे हैं भाई। अब आता है तीसरा, ये थोड़ा सा समझो, ये जैसे ये, ये हमारे फंडामेंटल ड्यूटीज, देखो हमारे आर्टिकल संविधान में पहला भाग में वर्णित है एक से पांच, फिर पांच से ग्यारह दूसरे भाग में, एक से चार भाग एक में है, पांच से ग्यारह भाग दो में है, ठीक है, बारह से छत्तीस भाग तीन में है आर्टिकल, बारह से छत्तीस भाग तीन में है, ठीक है, बारह से पैंतीस सॉरी छत्तीस से इक्यावन भाग चार में है आर्टिकल्स, ठीक है। तो इक्यावन जो है ए के, ये हमारी फंडामेंटल ड्यूटी है, ये भाग फोर ए में है, इसको छियासी में संविधान संशोधन द्वारा दो हज़ार दो में जोड़ा गया। पहले जब हमारा संविधान संशोधन फोर्टी टू हुआ था, कौन से सन में, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में, हमारी दस कर्तव्य जोड़े थे। पर जब छियासीवां संविधान संशोधन हुआ कौन से सन में, दो हज़ार दो में, तो एक और कर्तव्य जोड़ दिया स्वर्ण सिंह कमेटी के द्वारा कि इस जो ये एक कर्तव्य जोड़ा था इसी को आर्टिकल इक्यावन ए के बोला जाता है कि एक से आठवीं तक की शिक्षा ग्रहण करवाने के लिए अपने बच्चों को हर पेरेंट्स की जिम्मेदारी है स्कूल में भेजने की, ठीक है, बच्चों के भेज, स्कूल में भेजने की जिम्मेदारी पेरेंट्स की है, ठीक है, वो उनको काम पे ना भेजे, कहाँ भेजे, एजुकेशन के लिए, ठीक है। अब इसमें कोई डाउट है तो पूछ लो भाई, इन तीनों से कई बार क्वेश्चन आ जाता है। अब हम आगे देखते हैं नेक्स्ट, आठवां पॉइंट देख लो भाई, point number eight. Point number eight है प्राइवेट स्कूल्स में कितने परसेंट रिजर्वेशन है for E economic weaker section, economic weaker section, जो बच्चे आर्थिक रूप से जिनकी इकोनॉमिक कंडीशन बहुत कम है उनको प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स में, प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स या स्कूल में इंस्टीट्यूट या स्कूल में कितने परसेंट का रिजर्वेशन है? पच्चीस, देखो प्राइवेट स्कूल पच्चीस परसेंट गरीब बच्चों को फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन देगा। कितनी? पच्चीस परसेंट बच्चों के। क्वेश्चन बहुत बार रिपीटेड है, ठीक है? ये क्वेश्चन कितनी बार रिपीटेड है? बहुत बार। नेक्स्ट है नोवा। किसी भी बच्चे को फेल नहीं किया जाएगा जब तक वो अपनी एलिमेंट्री एजुकेशन पास ना कर ले, ठीक है? किसी भी बच्चे को फेल नहीं किया जाएगा, किसी भी बच्चे को फेल नहीं किया जाएगा जब तक बच्चा प्रारंभिक शिक्षा ग्रहण न कर ले, ठीक है? देखो इससे क्या होता है, बच्चे अगर फेल होते हैं तो बच्चे स्कूल में आएँगे ही नहीं, वो शिक्षा ग्रहण करेंगे ही नहीं, ठीक है? तो इससे स्कूल का एटमॉस्फेयर खराब हो जाता है। इसीलिए बनाया गया कि बच्चों को फेल कर दोगे तो बच्चे फेल फील करेंगे, फिर वो स्कूल आना ही छोड़ देंगे। इससे बड़े कभी कभी आए, आ तो रहे हैं, उनको आने दो, जब भी आए आने दो, धीरे धीरे उनकी आदत बनाओ डेली आने की, ठीक है? इससे स्कूल का एटमॉस्फेयर सुधरता है, ठीक है? नेक्स्ट दसवां पॉइंट है इसमें कि बच्चों से किसी भी प्रकार का डोनेशन या कैप्टिवेशन फीस नहीं ली जाएगी। नो डोनेशन और कैप्टिवेशन फीस इज अलाउड, और ना ही टेस्ट, नो टेस्ट, कोई भी बच्चे के एडमिशन के लिए कोई टेस्ट नहीं होगा। बच्चा साल के किसी भी दिन एडमिशन ले सकता है, टीचर उसको एडमिशन लेने से नहीं रोकेगा, ठीक है? और बच्चे से डोनेशन नहीं लिया जाएगा। डोनेशन अगर किसी स्कूल ने ले लिया बच्चे से, कैप्टिवेशन फीस ले ली, जैसे एक बच्चे के एडमिशन के समय पचास हजार रुपए ले लिए डोनेशन, तो स्कूल के ऊपर उसके दस गुना जुर्माना लगेगा, जुर्माना दस गुना पांच लाख का, ठीक है? और अगर इनसे ना ही कोई फीस चार्ज करेगा प्राइवेट स्कूल, अगर फीस चार्ज करता है, अगर फीस चार्ज करता है तो पहली बार, पहली बार फर्स्ट टाइम तो पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना, उसके बाद कभी दोबारा फीस ली तो हर बार पचास हजार रुपए का जुर्माना लगेगा। ये क्वेश्चन किसको क्लियर नहीं है जल्दी पूछ लो।
इस टॉपिक में किसको भाई आ, समझ नहीं आ रहा है तो पूछ सकते हो आप लोग। ठीक है? देखो क्या है, ये दोबारा समझ लेते हैं तीनों पॉइंट्स। प्राइवेट स्कूल जो बच्चे आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, उन बच्चों को 25 परसेंट फ्री में एजुकेशन देगा। उनसे किसी प्रकार की कोई फ़ीस नहीं लेगा और ना ही कोई डोनेशन लेगा, ना ही उनका टेस्ट लिया जाएगा और ना ही उन्हें स्कूल में एडमिशन लेने से रोक सकता है। ठीक है? हाँ ये फ़ीस वाला जो ये कंसेप्ट है ना ईएसडब्ल्यू वालों के लिए। अगर प्राइवेट स्कूल बच्चों से डोनेशन डोनेशन का मतलब होता है कैप्टिवेशन फ़ीस ले रहा है तो स्कूल के ऊपर पाँच लाख रुपए का जुर्माना लगेगा। और अगर पच्चीस हज़ार उसने कोई फ़ीस बच्चे से चार्ज की, महीने की, पहले महीने की, दूसरे महीने की, और अगर सरकार को पता चल गया तो उसके ऊपर कितने रुपए का जुर्माना लगेगा? पहली बारी में तो पच्चीस हज़ार का, उसके बाद हर बार पचास हज़ार का जुर्माना लगेगा। ठीक है? आप पूछो किसी को कोई डाउट है तो। हाँ ईवीएस ईडब्ल्यूएस के जो बच्चे होते हैं, उनके लिए क्वेश्चन बहुत बार है कितने परसेंट का रिजर्वेशन है प्राइवेट स्कूल में? पच्चीस परसेंट का। ठीक है, अब आगे देखते हैं भाई। आगे का देख लेते हैं थोड़ा। नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट है भाई टीचर स्टूडेंट रेशो कितने टीचर्स के ऊपर? टीचर और स्टूडेंट रेशो क्या है? पहली से पांचवी तक के में एक टीचर होगा तीस बच्चों के ऊपर, ठीक है? छठी से आठवीं तक में एक टीचर होगा पैंतीस बच्चों के ऊपर, ये बात बोली गई थी, ठीक है? पर अगर स्कूल में 200 से ज़्यादा बच्चे हैं, अगर स्कूल में टोटल नंबर ऑफ़ स्टूडेंट 200 से ज़्यादा है तो ये टीचर स्टूडेंट रेशियो हो जाएगी 40 रेशियो वन, ठीक है? 40 रेशियो वन हो जाएगी। अगर स्कूल में बच्चों की संख्या 200 से ज़्यादा है तो टीचर स्टूडेंट रेशियो कितना हो जाएगा? 40 रेशियो वन, 40 बच्चों के ऊपर एक टीचर, ठीक है?
नेक्स्ट वर्किंग डेज़ कितना है? Twelve point working days working days कितने दिन स्कूल खुला रहेगा? प्राइमरी क्लासेस में 200 days upper primary upper primary बोला जाता है छठी से आठवीं क्लास को। अपर प्राइमरी में ये डेज़ होते हैं 220 ये क्वेश्चन भी कई बार आता है। अपर प्राइमरी ठीक है? और स्कूल एज कैसे निकालेगा? क्लास क्लास में, कौन सी क्लास में? अब जैसे एक बच्चा आया अक्टूबर वाले महीने में एडमिशन लेने के लिए, वो नौ साल का है तो कौन सी कक्षा में जाएगा? तो एज का फॉर्मूला है क्लास निकालने का, एज माइनस फाइव, ठीक है? जैसे कि बच्चा नौ साल का, उसमें से पाँच माइनस कर दो, उसकी क्लास आ गई चार, उसकी क्लास क्या है? चार। छह साल का बच्चा, उसमें से पाँच माइनस कर दो, पहली क्लास में डलेगा। आठ साल का बच्चा है, पाँच माइनस कर दो, दूसरी क्लास, तीसरी क्लास में डलेगा, ठीक है? तो ऐसे हम बच्चे की एज कैलकुलेट कर लेते हैं। नेक्स्ट, किसी को कोई डाउट है तो पूछ लो इस वाले सेशन में, इस वाले, इन तीन पॉइंट्स में, ठीक है? वर्किंग डेज़ क्लास और टीचर स्टूडेंट रेशियो। अब नेक्स्ट देखते हैं question number, point number fourteen. Fourteen number में ये बात है कि फंड और स्टेट कितना फंड स्टेट और सेंटर कितना फंड देंगे, सेंटर कितने परसेंट और स्टेट कितने परसेंट, ठीक है? सेंटर देगी भाई 65 परसेंट फंड आरटीई एक्ट को लागू करने के लिए, और ये सेंटर देगी 35 परसेंट। नेक्स्ट है, नेक्स्ट पॉइंट है भाई, एक टीचर स्कूल में एक दिन में, ये क्वेश्चन बहुत बार आया जो अब मैं बोलने जा रही हूँ, एक टीचर एक दिन में कितने घंटे स्कूल में रुकता है? एक टीचर साढ़े सात घंटे स्कूल में रुकता है, जिसमें से छह घंटे तो वो टीच करता है, क्या करता है? टीच, शिक्षण कार्य, और डेढ़ घंटा वो करता है इवैल्यूएशन, इवैल्यूएशन या अपनी प्लानिंग, प्लानिंग या इवैल्यूएशन कुछ भी बोल सकते हो।
ठीक है? डेढ़ घंटा तो साढ़े सात घंटे हो गए। एक दिन में तो साढ़े सात घंटे करता है। अभी क्वेश्चन आया था कि एक सप्ताह में कितने घंटे कार्य करेगा? साढ़े सात को मल्टीप्लाई कर दो छह से। कितना आ जाएगा? पैंतालीस आवर्स फोर्टी फाइव आवर्स एक सप्ताह में एक टीचर पैंतालीस घंटे स्कूल में व्यतीत करता है। ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीटेड है। ठीक है? हो गया? नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, एक और देख लेते हैं सिक्सटीन पॉइंट सिक्सटीन पॉइंट में है कि बच्चे को सारे स्कूल कैसे होंगे इंक्लूसिव सभी ऑल स्कूल्स should be inclusive समावेशी होंगे। समावेशी शिक्षा पढ़ी थी ना? समावेशी शिक्षा ऐसी शिक्षा को कहा जाता है जिसमें सभी प्रकार के बच्चे एक साथ सामान्य स्कूल में, सामान्य कक्षा में शिक्षा ग्रहण करते हैं। और ये एजुकेशन कब आई थी? सन 2009 में। ठीक है? और इसमें क्या बोला गया है? इवैल्यूएशन जो होगा बच्चे का, मूल्यांकन सी सी ई से होगा। Continuous and comprehensive evaluation continuous and comprehensive evaluation यानी कि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन। मूल्यांकन बच्चे का हम सिर्फ़ एक एग्ज़ाम लेकर नहीं कर सकते। एक बार एग्ज़ाम लिया और हमने बच्चों को इवेल्युएट कर दिया। बच्चों का इवेल्युएशन होना चाहिए सतत एवं व्यापक। पूरे साल टीचर को बच्चों को इवेल्युएट करना है, डेली करना है, ठीक है? और कंप्रीहेंसिव का मतलब है बच्चे के हर पक्ष का करना है, शैक्षिक और सह शैक्षिक दोनों पक्षों का मूल्यांकन करना है। ऐसा नहीं सिर्फ़ पढ़ाई पढ़ाई का कर दिया, एग्ज़ाम लिया और बता दिया, नहीं। बहुत सारी एक्टिविटी बच्चा करता है, उनको भी इवेल्युएट करना है और उसके भी स्कोर फाइनल एग्ज़ाम में देने हैं, ठीक है? सेवनटीन पॉइंट्स हम पढ़ चुके हैं, किसी को कोई दिक्कत है? कहीं कोई भाई कुछ पूछना चाह रहा हो? नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं। Eighteenth point non teaching Functions of a teacher. एक टीचर के कितने नॉन टीचिंग फ़ंक्शन है? गैर शैक्षणिक कार्य। एक टीचर टीचर के कितने गैर शैक्षणिक कार्य हैं? तीन। पहला, टीचर की जनगणना में ड्यूटी लगती है। सेंसस सेंसस ड्यूटी। दूसरी है आपदा प्रबंधन। आपदा प्रबंधन, डिजास्टर मैनेजमेंट। कोई आपदा आ गई तो टीचर की वहाँ पर भी ड्यूटी लगाई जा सकती है। और तीसरी है भाई इलेक्शन ड्यूटी, यानी कि इलेक्शन चुनाव चुनाव, इलेक्शन ड्यूटी। इलेक्शन में भी टीचर्स की ड्यूटी लगाई जाती है, सिर्फ़ यही काम टीचर से करवाए जा सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा टीचर और कोई भी गैर शैक्षणिक कार्य के लिए टीचर को बाध्य नहीं किया जा सकता। इलेक्शन में टीचर्स की ड्यूटी लगती है। अगर कोई आपदा आ गई, जैसे अभी हुआ था कोरोना कोरोना टाइम में टीचर्स की ड्यूटी लगाई थी राशन बांटने में, काफ़ी चीज़ों में। जनगणना जनगणना में भी टीचर्स की ड्यूटी लगाई जाती है। अब आते हैं नेक्स्ट। अगर देखो कोई स्कूल आरटीई एक्ट 2009 का पालन नहीं कर रहा है तो उसका शिकायत कहाँ की जाएगी? शिकायत के लिए है एनसीपीसीआर। इसकी फुल फॉर्म बताओ, कौन बताएगा? शिकायत यहाँ पर की जाएगी अगर कोई स्कूल आरटीई एक्ट 2009 का पालन नहीं कर रहा है तो बताओ। अगर कोई स्कूल आरटीई एक्ट 2009 का पालन नहीं कर रहा है तो उसकी ड्यूटी कहाँ पर लगाई जाएगी? एनसीपीसीआर बताओ, कौन इसकी फुल फॉर्म बताएगा? एनसीपीसीआर की फुल फॉर्म है भाई national commission for protection of child right. Comments नहीं आ रहे हैं, जरा देख लेती हूँ।
Hmm. National commission for protection of child right, बिल्कुल सही बताया है। National commission for protection of child rights, यहाँ पर आप शिकायत कर सकते हो अगर कोई स्कूल आरटीई एक्ट 2009 का पालन नहीं कर रहा है तो, ठीक है। एज कैसे कैलकुलेट करते हैं देख लो भाई, एज कैसे कैलकुलेट करते हैं। जैसे कि 12 साल का बच्चा स्कूल में एडमिशन लेने आया तो उसमें से 5 माइनस कर दो, 12 माइनस 5 7, 7 साल उसको क्लास कौन सी मिलेगी, 7। बच्चे की एज में से 5 माइनस कर दो, उसकी क्लास निकल जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट एनसीपीसीआर पढ़ लिया है। नेक्स्ट ट्वेंटियथ पॉइंट, स्कूल के कार्यों में सुधार के लिए improvement of school, school improvement plan कौन बनाता है? स्कूल के सुधार कार्य इंप्रूवमेंट प्रोग्राम कौन बनाता है? S M C, school management committee. School management committee बनाती है, ठीक है, ठीक है। इसमें कितने मेंबर्स होते हैं? इसमें कितने? 16 मेंबर्स होते हैं। 12 तो इसमें होते हैं पेरेंट्स, ठीक है, पेरेंट्स इसका 75% हो जाता है, और उसमें 75 में भी का भी पेरेंट्स का भी 50% फीमेल्स होनी चाहिए, ये रिजर्वेशन है। 2 होंगे टीचर, एक होगा स्कूल का प्रिंसिपल, एक होगा रिप्रेजेंटेटिव वहाँ का कोई नेता, ठीक है। नेक्स्ट 21, आरटीई एक्ट 2009, 2009 ban corporal punish, corporal and mental harassment.
शारीरिक एवं मानसिक प्रताड़ना को बैन किया है आरटी एक्ट 2009 में। टीचर बच्चे को किसी भी प्रकार का शारीरिक दंड नहीं देगा और ना ही उन्हें किसी भी प्रकार का, ना ही उन्हें किसी भी प्रकार का कोई मानसिक प्रताड़ना टीचर दे सकता है, ठीक है? और भाई किसी को कोई डाउट है तो पूछ लो। ये टॉपिक हुआ कंप्लीट, ठीक है? एक और टॉपिक हम इसमें पढ़ते हैं, बाईसवां बाईसवां पॉइंट देख लो। No detention policy, no detention policy क्या होता है बताओ? कि ब, किसी भी बच्चे को फेल नहीं किया जाएगा। No child will fail till the completion of, till the completion of elementary education, elementary education. प्रारंभिक शिक्षा जब तक बच्चा पास ना कर ले उसको फेल नहीं किया जाएगा, ठीक है? अब एक बात और बताती हूँ, देखो प्राइमरी, प्राइमरी क्लासेस का मतलब है पहली से पांचवी, अपर प्राइमरी, अपर प्राइमरी होता है छठी से आठवीं, ये होता है, ठीक है? इन दोनों को मिलाकर एलिमेंट्री बोला जाता है, इन दोनों को मिलाकर elementary education, elementary education, education, प्रारंभिक शिक्षा। चलो अब हम सब सारे कमेंट्स पढ़ते हैं भाई। एक बच्चे ने पूछा है आप मैम हमारे एग्जाम कब तक कंडक्ट करा लिए जाएँगे? आपके एग्जाम सोच लो अभी आ जाएँगे, दो महीने के अंदर आप लोगों के एग्जाम है, ठीक है? दिवाली के बाद, दिवाली जो ब्रेक होता है उसके बाद एग्जाम्स हो जाते हैं सीटेट के। जनरली नवंबर दिसंबर, नवंबर के एंड दिसंबर, दिसंबर तक एग्जाम हो जाना है हर हाल में, ठीक है? उसको सेकेंडरी बोलते हैं भाई प्रियंका, नाइन्थ टू टेंथ को बोलते हैं सेकेंडरी, इलेवेंथ और ट्वेल्थ को बोलते हैं सीनियर सेकेंडरी, ठीक है?
ऐसे बोला जाता है। क्वेश्चन आया था अभी एक एग्ज़ाम में केवीएस में कि कौन से एक्ट के द्वारा शारीरिक दंड को बैन किया गया है? आरटी एक्ट 2009 के द्वारा। ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीटेड है और यहाँ से दो से तीन क्वेश्चन हर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है। तो सभी को इसके नोट्स बनाने हैं और इसको अच्छे से रिवाइज भी करना है और इसके क्वेश्चंस भी कर लेना ताकि भाई एग्ज़ाम में कोई दिक्कत ना हो। और आज आप लोगों की साइंस पेडागोजी की लास्ट क्लास थी, ठीक है? तो जितने टॉपिक्स मैंने कराए हैं, एक तो वो सारे अच्छे से कर लेना, क्वेश्चन भी करना, ठीक है? और एग्ज़ाम में अच्छे नंबर लेकर आना। अब हम नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। नेक्स्ट क्लास आप लोगों की है भाई एसएसटी पेडागोजी की, उसमें हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं, ठीक है? तो आज आप लोगों की साइंस पेडागोजी की क्लास यहीं पर समाप्त होती है। Bye, take care.